हेलो दोस्तो कैसे हैं आप सब दोस्तो कई बार ऐसा होता है कि हम खुद ही अपनी हैप्पिनेस और सक्सेस के राष्टे में रोड़ा बन जाते हैं और कई बार तो हमें इस बात का पता भी नहीं चल पाता बार बार मन में एक ही है या बहुत सारे नेगरेटिब थोट्स आते हैं दोस्तो यहाँ पर मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ एक बार स्वामी विवेका निंद जी एक मंदिर से निकल रहे थे कि तवी बहा मौझूद बंदरों ने उन्हें घेर लिया बंदर उनसे प्रसाच शीरने लगे और स्वामी जी खुद को बचाने के लिए भागने लगे बंदर भी उनके पीछे पीछे दोडने लगे वही पास खड़ा एक सन्यासी ये सब देख रहा था उन्होंने स्वामी जी को रुका और कहा रुको डरो मत उनका सामना करो और फिर देखो क्या होता है उस सन्यासी की ये बात सुनकर स्वामी जी तुरंत पल्टे और बंदरों की तरफ बढ़ने लगे और ऐसा करते ही सभी बंदर वहां से तुरंत भाग गए तो दोस्तो हमारे मन में आने वाले ये नेगटिव थॉट्स इन बंदरों के जैसे ही है हम जितना इन से डरते हैं हम जितना इन से भागते हैं उतना ही हमारे पीछे पीछे आते हैं लेकिन जब रुक कर, मुड कर, डट कर इनका सामना करोगे यानि जो नेगटिव थॉट्स आपके मन में आ रहे हैं उनका सामना करोगे कि आने दो आने दो जितने भी नेगटिव थॉट्स आ रहे हैं सो आ रहे हैं, हजार आ रहे हैं आने दो चाहे जो हो जाए, मैं नहीं डरने वाला क्योंकि मैंने एक positive thought को पकड़ के रखा है जो इन सब से बहुत जादा powerful है क्योंकि मैं जानता हूँ कि मैं क्या हूँ और मैं क्या करने वाला हूँ आज चाहे जो भी situation हूँ पर मुझे मेरी power पता है तो दोस्तो तो अगर किसी भी चीज से डरो या ऐसे negative thoughts आए तो उससे भागो मत पल्टो और उसका सामना करो तो दोस्तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें और सब्सक्राइब करें अपने इस चैनल को ताकि मेरा हर वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुँचे ताकि यू